जिसने जूर्ण का स्मरण जूर्ण की तरह कर लिया, उसके सामने अब कर्म की बहुत बड़ी दिमेदारी आती है, बहुत बड़ी। इसमरण माने यही नही होता, के सच्संग में बैठ गए और इटा का पाड़ कर लिया, भजन कर लिया, कीरतन कर लिया। जूट को अगर जूट जान लिया तो अब कर्म से कैसे बचोगे पहले लग रहा था कि तुम्हारे घर में जो कुछ मौजूद है वो साज सज्जा की शोभा की वस्तुएं हैं अब जान लिया कि वो कचरा हैं अब कर्म से कैसे बचोगे सम्यक इस्मरण की अनुगूँज होती है कर्म सम्यक इस्मरण का अनुगामी होता है सम्यक कर्म जान लिया तुमने कि तुम्हारा घर कचरे से भड़ा हुआ है तुम अभी तक इस कचरे को समझ रहे थे घर की शोभा तुम अभी तक समझ रहे थे कि ये तो घर की रोशनिया है इन्ही से तो घर में नूर है यही तो घर की उपियोगी वस्तुएं है दिख गया कि यह घर का कच्रा है, अब कर्म करना पड़ेगा या नहीं, क्या कर्म करना पड़ेगा, क्या करना पड़ेगा, सफाई करनी पड़ेगी, अध्यात्म बस इतना ही है भाई, जिन्दगी का और कोई उद्देश नहीं है, कोई पुछे, कर्म माने क्या, सफाई कर्म माने क्या, जब मैं कर्म कहूं तो समझ ले ना, सम्यक निश्काम कर्म कर्म माने क्या, सफाई, और कुछ करने लायक नहीं है तो आप कहेंगे अचारे जी बस इतना ही सफाई अरे बस इतना ही नहीं सफाई बहुत बड़ी बात है भाई तुम्हें अगर लग रहा है कि बस इतना ही तो इसका मतलब है कि तुम अभी अपनी कचरे की गहराई इससे परिचित नहीं हो अगर तुम कह रहें वाचारी जी अध्यात्मा ने बस सफाई करनी है तो इसका मतलब है तुम जानते ही नहीं कि कचरा कितना गहरा और कितना जिद्धी है बहुत सारा है और बहुत चिपकू है हटना नहीं चाहता अब समझे कि जीवन में करने योग क्या है समय क्या करते हुए बिताना है आदमी का जन्म हुआ ही किस लिए है जीवन में करनी है क्या है सफाई और कुछ नहीं यही साधना है वही ईशिस्मरण है वही योग है उसके अतरिक तो और कुछ नहीं तो क्या जीवन कुछ पाने के लिए मिला है क्या पाओगे भाई क्या तिकमाने के लिए मिला है किसकी नजरों में भाई सुक सुविधा भोग विलास के लिए मिला है जीवन अरे छोड़ो ना भाई जीवन किस लिए मिला है क्योंकि करनी है सफाई और कोई उद्देश नहीं जीवन का सफाई करो कल बात कर रहे थे तो सफाई के मैंने आपको 2000 बताए थे क्या एक जाडू एक तलवार अगर जड़ लगे कचरा तो उसके लिए है जाडू जड़ कचरा मने पत्थर पानी तो पत्थर पानी के लिए जाडू काफी है और अगर चैतन ने लगे कचरा तो उसके लिए है तलवार इसके अलावा जीवन में कुछ करने लायक नहीं जो कुछ भी कर रहे हो बस अपने आप से पूछो सफाई कर रहा हूं या कुछ और जो भी कर रहा हूं और उसमें सफाई निहित है तो ठीक कर रहे हो सफाई नहीं है तो क्यों समय बरबाद कर रहे हो समय के बाबात हमने क्या बात करी थी तो उसमें से हैं कितने आपके पास दस निकले थे कुल बात में एक दो लोगों ने बोला अचारे जी आपका गड़ित कुछ ठीक नहीं है दस भी नहीं है दो चार ऐसे भी काम है हमारे जिनका आपने नामी नहीं लिया पर उनमें समय बहुत जाता है आपने तो बड़ी भाली बाते कर दी आपने कहा कि वो बस कि शोरा वस्था में पंदरा निकल जाते हैं साल दस बढ़ापे में निकल जाते हैं पचीज सोने में निकल जाते हैं और क्या बोला था दस नेतिक दैनिक क्रियाओं में निकल जाते हैं और भी है काम तो इसका कुल निशकर्ष क्या है, इसका मतलब ये है, कि साधना के लिए, असली काम के लिए, जिसके लिए जनम हुआ है उस काम के लिए, दस साल भी नहीं है, मैं कर बुद्धू कोन है, मैं कि तुम, मैं बुद्धू ही भला, पर तुम्हारी होशियारी तुम्हारे किस काम तुम्हारे ये भाई, समय तो और कम है ने तुम्हारे पास, और तुम उसको व्यर्थ करे जा रहे हो, फिर समझो, ये भूत बहुत पुराना, बहुत जिद्धी है, चढ़ा हुआ है बिलकुल, असानी से नहीं उतरता, इसलिए बार-बार दोहरवा रहा हूं, जिन्दगी कि इसलिए है, और कुछ करने लायक नहीं है, आदत वश कुछ भी मत करने लग जाना, बार-बार अपने आप से पूछना जो कर रहा हूं, इससे कचरा साफ होगा या नहीं होगा, और कभी ये मत कह देना, कि नजाने अचारे जी को कौन सा विराठ कचरा दिख रहा है, हमें त और खतरे का सूचक है, दिख जाए तो सफाई की कुछ सम्भावना, न दिखे तो फिर कचरे पर सो जाना, तो कर्म माने क्या फिर? ये जो तुम यहाँ बैठे हो, ये कर्म की शुरूआत है, इश्वर स्मरण का फिर मतलब सत्संग तक सीमित बिलकुल नहीं है, इश्ष स्मरण की शुरूआत होती है सत्संग से, हमने कहा इश्ष स्मरण माने जूट की सफाई, यहाँ तो बस तुम्हारे हाथों में दिया जा रहा है, कर्म अब करना है, मेरे पास आये हो, मैंने बस बताया है कि कचरा बहुत है, जाडू की बड़ी जरूरत है, मैं चलाओंगा थोड़ी जाडू तुमारे लिए, मेरा अपना कचरा बहुत है, अपना अपना कमरा सब को खुद साफ करना है, सेल्फ सर्वेस का म फुम्हारे जीवन की सफाईמה है, नहीं कर सकते हैं, कुई नहीं कर सकता, वो काम तुम्हें ही करना है, और वो बड़ा भारी काम है फिर से बोलो एक ही करने लाया काम कौन सा है और वो काम किसे करना है तुम्हें ही करना है मैं सच्चा ही दिखा सकता हूँ रास्ता सुझा सकता हूँ कुछ बाते बता सकता हूँ तुम्हें जगा सकता हूँ सब कुछ कर सकता हूं लेकिन चलना तुम्हें ही पड़ेगा उस रास्ते पर प्राइब कर सकता हूं लेकिन चलना तुम्हें ही रास्ते परना तुम्हें ही आपड़ेगा मार्स भी जा उसे ही जचे।